हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने बात की थी chambal nadi के प्रवाह क्षेत्र के बारे में। तो स्टूडेंट, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे चंबल की मुख्य सहायक नदियां कौन-कौन सी हैं। वैसे तो स्टूडेंट चंबल की कई सहायक नदियां हैं, लेकिन हम इस वीडियो में बात करेंगे मुख्य सहायक नदियों की कि चंबल की मुख्य सहायक नदियां कौन-कौन सी हैं। तो चंबल की जो मुख्य सहायक नदियां हैं स्टूडेंट, वो है बामनी, मेज, मांगली, काली सिंध, आहू, परवन और पार्वती। इन नदियों को समझाने के लिए एक डायग्राम भी मैंने यहाँ पर बनाया है स्टूडेंट, तो आप ध्यान से समझिएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बामनी नदी के बारे में। बामनी नदी स्टूडेंट, इस नदी को ब्राह्मणी नदी के उपनाम से भी जाना जाता है। तो ध्यान रखिएगा कि बामनी नदी को ब्राह्मणी नदी के उपनाम से भी जाना जाता है। और बात की जाए इस नदी के उद्गम की, ये बामनी नदी है स्टूडेंट, तो इस नदी का जो उद्गम है वो कहाँ से होता है? इस नदी का उद्गम जो है चित्तौड़गढ़ जिले की बेंगू तहसील के हरिपुरा गांव से होता है। कहाँ से होता है स्टूडेंट? चित्तौड़गढ़ जिले की बेंगू तहसील के हरिपुरा गांव से भी होता है। बेंगू किसान आंदोलन भी है स्टूडेंट, उसको अपन किसान आंदोलन में चर्चा करेंगे उसकी। तो इस नदी का जो उद्गम है वो कहाँ से होता है? चित्तौड़गढ़ जिले की बेंगू तहसील के हरिपुरा गांव से होता है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि बामनी नदी का उद्गम कहाँ से होता है? बेंगू तहसील की हरिपुरा गांव से। बेंगू तहसील के हरिपुरा गांव से इस नदी का क्या होता है स्टूडेंट? उद्गम होता है। और यह नदी और यह नदी भैंसरोडगढ़, भैंसरोडगढ़ कहाँ पर है स्टूडेंट? चित्तौड़गढ़ में ही है। भैंसरोडगढ़ चित्तौड़गढ़ में चंबल में विलीन हो जाती है, चंबल में विलीन हो जाती है। तो इस नदी का उद्गम कहाँ से होता है और यह कहाँ पर चंबल में विलीन होती है, ये दोनों बातें स्टूडेंट हमको याद रखनी है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या कि भाई इस नदी का जो उद्गम है वह भी चित्तौड़गढ़ जिले से ही होता है और ये चंबल में विलीन भी चित्तौड़गढ़ जिले में ही होती है। अर्थात इस नदी का जो प्रवाह क्षेत्र है स्टूडेंट वो एक ही जिले में है, यानी कि इसका उद्गम भी चित्तौड़गढ़ जिले से ही होता है और ये विलीन भी चित्तौड़गढ़ जिले में ही होती है चंबल नदी में जाकर। तो यह नदी चित्तौड़गढ़ जिले की बेंगू तहसील के हरिपुरा गांव से इसका क्या होता है, उद्गम होता है। तो आपको याद रखना है हरिपुरा गांव से इस नदी का क्या होता है, उद्गम होता है। और ये भैंसरोडगढ़ चित्तौड़गढ़ में जाकर क्या होती है, चंबल में विलीन हो जाती है। अब स्टूडेंट इस नदी की दो बातें अपन को याद रखनी है, वो इंपॉर्टेंट है। पहली बात तो ये कि चंबल व बामनी के संगम पर, चंबल व बामनी नदी के संगम पर भैंसरोडगढ़ दुर्ग स्थित है। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में हमसे पूछ लेते हैं स्टूडेंट कि भैंसरोडगढ़ दुर्ग जो है किन नदियों के संगम पर स्थित है, तो चंबल व बामनी नदी के संगम पर भैंसरोडगढ़ दुर्ग स्थित है। तो पहली बात तो आपको ये याद रखनी है। और दूसरी बात, चंबल में इस नदी के मिलने से, चंबल में इस नदी के मिलने से चूलिया जलप्रपात का निर्माण होता है। चूलिया जल प्रपात का निर्माण होता है। यानी कि यह नदी जब चंबल में मिलती है स्टूडेंट तो यह चूलिया जलप्रपात बनाती है, जो कि Rajasthan का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। इस जलप्रपात की ऊंचाई 18 मीटर या अपन कह सकते हैं चौपन फीट है। तो बामनी नदी के बारे में आपको जो मुख्य बातें याद रखनी है वो एक तो ये कि इस नदी का उद्गम कहाँ से होता है, चित्तौड़गढ़ की बेंगू तहसील के हरिपुरा गांव से इस नदी का क्या होता है, उद्गम होता है। और यह नदी जो है ये चंबल में कहाँ पर मिलती है, यह भैंसरोडगढ़ चित्तौड़गढ़ में जाकर चंबल में मिल जाती है। अर्थात इस नदी का प्रवाह क्षेत्र Rajasthan के केवल एक ही जिले में है, यानी कि चित्तौड़गढ़।
और जो दो मुख्य बातें आपको इसके बारे में याद रखनी है वो कि चंबल व बामनी नदी के संगम पर भैंसरोडगढ़ दुर्ग स्थित है। भैंसरोडगढ़ दुर्ग स्टूडेंट एक जल दुर्ग है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ जाता है कि भैंसरोडगढ़ किस दुर्ग की श्रेणी में आता है, तो जल दुर्ग की श्रेणी में आता है। और चंबल में इस नदी के मिलने से क्या होता है, चूलिया जलप्रपात का निर्माण होता है, जो कि Rajasthan का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। इस जलप्रपात की कुल ऊंचाई जो है वो अपन कह सकते हैं 18 मीटर या चौपन फीट है। तो स्टूडेंट ये आपको समझ में आ गई होगी बामनी नदी। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट नदी के बारे में जो है मेज नदी। कौन सी नदी है स्टूडेंट? मेज नदी है। तो इस मेज नदी के बारे में हम बात करते हैं। एक मिनट स्टूडेंट, अब हम बात करते हैं मेज नदी के बारे में। तो मेज नदी का उद्गम कहाँ से होता है? मेज नदी का उद्गम होता है स्टूडेंट भीलवाड़ा के बिजोलिया क्षेत्र से। अपन किसकी बात कर रहे हैं स्टूडेंट? मेज नदी की बात कर रहे हैं। तो मेज नदी का जो उद्गम है वो भीलवाड़ा के भीलवाड़ा के बिजोलिया क्षेत्र से होता है। बिजोलिया किसान आंदोलन स्टूडेंट, बहुत Rajasthan का पहला किसान आंदोलन, तो ऐसे याद रखेंगे। जैसे मैंने आपको बताया कि जो बामनी नदी है बेंगू तहसील से, तो बेंगू किसान आंदोलन। तो भीलवाड़ा के बिजोलिया क्षेत्र से, बिजोलिया क्षेत्र से इस नदी का उद्गम होता है, इस नदी का उद्गम होता है। और यह नदी, यह नदी बूंदी के लाखेरी में, बूंदी के लाखेरी में चंबल नदी में विलीन हो जाती है। बूंदी के लाखेरी में चंबल नदी में विलीन हो जाती है। तो स्टूडेंट यहाँ पर हमको ध्यान रखना है कि जो मेज नदी है, मेज नदी का जो उद्गम है वो कहाँ से होता है? मेज नदी का उद्गम होता है भीलवाड़ा, भीलवाड़ा जिले के बिजोलिया क्षेत्र से इस नदी का क्या होता है? उद्गम होता है मेज नदी का। और यह नदी जो है बूंदी के लाखेरी में गांव है स्टूडेंट, उस गांव का नाम है सीनपुर गांव। सीनपुर गांव लाखेरी बूंदी में चंबल नदी में क्या हो जाती है? विलीन हो जाती है। तो आपको इस नदी का उद्गम और एंडिंग पॉइंट जो है हमको याद रखना है। जैसे कि बामनी नदी के बारे में मैंने आपको बताया, तो इसका उद्गम कहाँ से होता है? चित्तौड़गढ़ की बेंगू तहसील के हरिपुरा गांव से होता है। और यह नदी भैंसरोडगढ़ के अंदर क्या हो जाती है? चंबल नदी में विलीन हो जाती है। चंबल और बामनी के संगम पर क्या है? भैंसरोडगढ़ दुर्ग स्थित है। और बामनी नदी के चंबल में मिलने से क्या होता है? चूलिया जलप्रपात का निर्माण होता है। Rajasthan का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। और मेज नदी, मेज नदी का उद्गम कहाँ से होता है? भीलवाड़ा के बिजोलिया क्षेत्र से होता है। और यह नदी जो है बूंदी जिले के सीनपुर गांव लाखेरी बूंदी में जो है चंबल नदी के अंदर क्या हो जाती है स्टूडेंट? विलीन हो जाती है। अर्थात इस नदी का जो प्रवाह है, मेज नदी का जो प्रवाह है, ये दो जिलों के अंदर है। कौन कौन से हैं? एक तो भीलवाड़ा और एक बूंदी। तो दो जिलों के अंदर ये नदी क्या होती है? प्रवाहित होती है। और बामनी नदी का प्रवाह क्षेत्र जो है Rajasthan के अंदर केवल एक ही जिले के अंदर है, और वो जिला कौन सा है स्टूडेंट? चित्तौड़गढ़। कौन सा है? चित्तौड़गढ़। अब हम बात करते हैं स्टूडेंट मांगली नदी के बारे में। मांगली नदी को मैंने डायग्राम में नहीं बनाया है स्टूडेंट, इसको ऐसे समझिएगा आप। मांगली नदी का जो उद्गम है, मांगली नदी का उद्गम भीलवाड़ा से ही होता है। मांगली नदी का उद्गम भीलवाड़ा से होता है, भीलवाड़ा से होता है। अर्थात स्टूडेंट कहने का मतलब क्या है कि मेज नदी और मांगली नदी दोनों का उद्गम कहाँ से होता है? भीलवाड़ा से होता है। आप साथ ही साथ याद भी करते जाएं स्टूडेंट कि जो मांगली नदी है और जो मेज नदी है, इन दोनों नदियों का जो उद्गम है ये भीलवाड़ा से होता है। और बामनी नदी का उद्गम कहाँ से होता है? चित्तौड़ से होता है। तो मांगली नदी का उद्गम भीलवाड़ा से होता है। यह नदी यह नदी बाइंसखेरा, एक जगह का नाम है स्टूडेंट, बाइंसखेरा बूंदी में मांगली नदी में, सॉरी मेज नदी में विलीन हो जाती है। मेज नदी में विलीन हो जाती है। यानी कि ये नदी जो है स्टूडेंट, जो मांगली नदी है, ये चंबल में नहीं मिलती, ये किस नदी में मिलती है? मेज नदी में मिलती है। और इसका उद्गम भी जो है भीलवाड़ा से ही होता है। और बाइंसखेरा बूंदी में यह नदी जो है मेज नदी में क्या हो जाती है? विलीन हो जाती है। मांगली नदी का जो क्वेश्चन अपन को ध्यान रखना है स्टूडेंट, मांगली नदी पर, मांगली नदी पर बूंदी में भीमलत जलप्रपात स्थित है। भीमलत जलप्रपात स्थित है। तो ये अपन को ध्यान रखना है। तो ये क्वेश्चन हमसे पूछ लिया जाता है कि भीमलत जलप्रपात किस नदी पर स्थित है, तो मांगली नदी पर स्थित है। किस जिले में स्थित है, तो बूंदी में स्थित है। और यदि चूलिया जलप्रपात की बात की जाए तो चूलिया जलप्रपात भैंसरोडगढ़ चित्तौड़गढ़ जिले में है स्टूडेंट, और यह Rajasthan का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। तो दो जलप्रपात हो गए स्टूडेंट, एक तो चूलिया जलप्रपात और एक हो गया भीमलत जलप्रपात। तो भीमलत जलप्रपात जो है यह मांगली नदी पर है, और मांगली नदी किसमें मिलती है स्टूडेंट? मेज नदी में मिलती है। इसका आपको ध्यान रखना है कि मांगली नदी किसमें मिलती है? मेज नदी में मिलती है। और इसका उद्गम भी कहाँ से होता है? भीलवाड़ा से ही होता है। तो स्टूडेंट यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं आगे। तो देखिए यहाँ पर एक बार शॉर्ट में समझिए, जैसे अपन ने बात की बामनी, बामनी के बाद मेज और मेज के बाद मांगली। बामनी नदी किसमें मिलती है स्टूडेंट? चंबल में। मेज नदी किसमें मिलती है? चंबल में। और मांगली नदी किसमें मिलती है? मेज में। तो ये अपन को याद रखना है एक तो कि भाई बामनी नदी किसमें मिलती है? चंबल में। मेज नदी किसमें मिलती है? चंबल में। और मांगली किसमें मिलती है? मेज नदी में मिलती है। और एक नदी और है स्टूडेंट जिसे अपन कहते हैं घोड़ा पछाड़।
घोड़ा पछाड़ नदी। तो घोड़ा पछाड़ नदी जो है ये मांगली में मिलती है। किसमें मिलती है? मांगली में मिलती है। तो कभी इसका क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि भाई घोड़ा पछाड़ नदी जो है <clears throat> ये इसका उद्गम कहाँ से होता है? तो इसका उद्गम जो है घोड़ा पछाड़ नदी का जो उद्गम है स्टूडेंट, ये बूंदी की <clears throat> बूंदी जिले में होता है और बूंदी जिले के अंदर ही यह नदी जो है मांगली नदी में विलीन हो जाती है। तो बूंदी जिले के अंदर एक झील है बिजोलिया झील। बिजोलिया झील से इस नदी का क्या होता है, उद्गम होता है और यह बूंदी के अंदर ही मांगली नदी में क्या हो जाती है, विलीन हो जाती है। तो चंबल की ये जो सहायक नदियां हैं स्टूडेंट, ये चार सहायक नदियों की जो मैंने आपसे शुरुआत में बात करी, सबसे पहली बात तो इन चारों नदियों का जो उद्गम क्षेत्र है वो है Rajasthan राज्य। कौन कहाँ पे उद्गमित होती हैं? Rajasthan में ही उद्गमित होती हैं। बामनी नदी का उद्गम कहाँ से होता है? चित्तौड़गढ़ से होता है। चित्तौड़गढ़ में कहाँ से होता है? बेंगू तहसील के हरिपुरा गांव से होता है और यह भैंसरोडगढ़ चित्तौड़गढ़ के अंदर चंबल में मिल जाती है। मेज नदी का उद्गम कहाँ से होता है? मेज नदी का उद्गम जो है भीलवाड़ा के बिजोलिया क्षेत्र से होता है और ये सीनपुर गांव लाखेरी बूंदी में चंबल में मिल जाती है। मांगली नदी का उद्गम भी भीलवाड़ा से होता है स्टूडेंट और यह नदी बाइंसखेरा स्थान पर बूंदी के अंदर क्या है, मेज नदी में मिल जाती है। घोड़ा पछाड़ नदी का उद्गम भी बूंदी जिले से होता है, बिजोलिया झील से, और यह बूंदी के अंदर ही मांगली नदी में मिल जाती है। तो ये चार सहायक नदियां अपन को ध्यान रखनी है जिनका उद्गम हमारे Rajasthan में होता है और ये चारों चंबल की क्या है, सहायक नदियां हैं। इनमें से बामनी और मेज सीधे चंबल में मिलती है, मांगली मिलती है मेज में और घोड़ा पछाड़ मिलती है मांगली में। तो ये आपको याद रखना है। और चंबल और बामनी के संगम पर क्या है, भैंसरोडगढ़ दुर्ग है और इस नदी के मिलने से चूलिया जलप्रपात बनता है। मांगली नदी पर बूंदी नदी बूंदी जिले के अंदर भीमलत जलप्रपात है। तो ये क्वेश्चन भी हमको ध्यान रखना है, यह क्वेश्चन हमसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो स्टूडेंट अब हम बात करते हैं चंबल की उन सहायक नदियों की जिनका उद्गम Rajasthan में नहीं बल्कि एमपी में होता है। तो ये नदियां तो Rajasthan की हो गई। अब हम बात करते हैं चंबल की उन सहायक नदियों के बारे में जिनका उद्गम कहाँ से होता है स्टूडेंट, एमपी में होता है। तो सबसे पहली नदी जो है उसके अंदर वो है स्टूडेंट काली सिंध नदी। काली सिंध नदी। काली सिंध नदी की अगर उद्गम की बात की जाए स्टूडेंट, तो काली सिंध नदी का जो उद्गम है वो मध्य प्रदेश के देवास जिले के, मध्य प्रदेश के देवास जिले के, ध्यान रखिएगा स्टूडेंट, मध्य प्रदेश के देवास जिले के बागली गांव से होता है, बागली गांव से होता है। तो ये अपन को ध्यान रखना है कि भाई काली सिंध नदी का उद्गम कहाँ से होता है स्टूडेंट। काली सिंध नदी जो है ये आपको डायग्राम में दिख रही होगी, ये है काली सिंध नदी। तो इस नदी का जो उद्गम है ये कहाँ से होता है? इस नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के देवास जिले के बागली गांव से होता है। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, Rajasthan में ये नदी कहाँ से प्रवेश करती है? झालावाड़ के, झालावाड़ के बिंदा गांव से, झालावाड़ के बिंदा गांव से यह नदी Rajasthan में प्रवेश करती है, Rajasthan में प्रवेश करती है। इसके बाद यह नदी बारां जिले में बहते हुए, बारां जिले में बहते हुए कोटा के नानेरा गांव में, कोटा के नानेरा गांव में चंबल में विलीन हो जाती है, चंबल में विलीन हो जाती है। तो स्टूडेंट यहाँ पर हमको ध्यान क्या रखना है कि भाई अगर हमसे पूछा जाए कि काली सिंध नदी का उद्गम स्थल बताइए, तो काली सिंध नदी जो है ये नदी जो है मध्य प्रदेश के देवास जिले के बागली गांव से क्या होती है, इसका उद्गम होता है और झालावाड़ के बिंदा गांव से, झालावाड़ के बिंदा गांव से यह नदी जो है Rajasthan में प्रवेश करती है। इसके बाद यह नदी बारां जिले में बहते हुए कोटे कोटा के नानेरा गांव में चंबल में विलीन हो जाती है। अब स्टूडेंट यहाँ पर नानेरा गांव का एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया जाता है। प्राचीन काल में यह गांव जो है कपिल मुनि की तपस्या स्थली रहा था। तो यहाँ पर अपन को ध्यान रखना है कि कपिल मुनि की तपस्या स्थली कौन सा गांव था, तो कोटा का नानेरा गांव था। और इसी गांव के अंदर काली सिंध नदी जो है चंबल नदी में क्या होती है, विलीन होती है। और एक तरीके से यदि देखा जाए तो Rajasthan के तीन जिलों में इसका प्रवाह हो गया स्टूडेंट। कौन कौन से? एक तो झालावाड़, क्योंकि झालावाड़ से तो यह नदी प्रवेश करती है, उसके बाद यह नदी बारां जिले में जाती है और उसके बाद यह कोटा के नानेरा में चंबल नदी में विलीन हो जाती है। तो Rajasthan के तीन जिलों के अंदर ये नदी बहती है काली सिंध नदी। तो काली सिंध नदी का उद्गम एमपी से है, एमपी के देवास जिले में बागली गांव से है। Rajasthan में यह नदी जो प्रवेश कर रही है झालावाड़ के बिंदा गांव से कर रही है और झालावाड़ से ये नदी बारां जिले में प्रवेश करती है और बारां जिले से ये कोटा के नानेरा गांव में जाकर क्या है, चंबल में विलीन हो जाती है। और नानेरा गांव का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि प्राचीन काल में यह गांव कपिल मुनि की तपस्या स्थली था। तो काली सिंध नदी स्टूडेंट आपको समझ में आई होगी। अब हम बात करते हैं आहू नदी की। तो आहू नदी के बारे में स्टूडेंट अब हम पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आहू नदी का जो उद्गम स्थल है स्टूडेंट वो कौन सा है। तो आहू नदी जो है यह, एक मिनट स्टूडेंट, आहू नदी, तो आहू नदी जैसा आपको डायग्राम में दिख रहा है कि आहू नदी डायरेक्ट चंबल में नहीं मिलती। आहू नदी किस में मिलती है? काली सिंध नदी में मिलती है। तो आहू नदी का जो उद्गम है वो मध्य प्रदेश के सुसनेर क्षेत्र से होता है। मध्य प्रदेश के सुसनेर क्षेत्र से होता है। तो इस नदी का उद्गम कहाँ से होता है स्टूडेंट? एमपी के सुसनेर क्षेत्र से इस नदी का क्या होता है, उद्गम होता है। और उसके बाद अपन को ध्यान रखना है कि Rajasthan में यह नदी, Rajasthan में यह नदी झालावाड़ के, यह नदी भी स्टूडेंट झालावाड़ जिले से ही प्रवेश करती है, झालावाड़ के नंदपुर गांव से, नंदपुर गांव से प्रवेश करती है। यह नदी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मुकुंदरा हिल्स, मुकुंदरा हिल्स अभ्यारण्य से गुजरती है। फिर अंत में ये नदी जो है स्टूडेंट झालावाड़ के गागरोन में, झालावाड़ के गागरोन में काली सिंध नदी में मिल जाती है। तो यहाँ पर हमको क्या-क्या बातें याद रखनी है स्टूडेंट कि जो आहू नदी है, इधर देखिए स्टूडेंट डायग्राम में, जो ये आहू नदी है, इस आहू नदी का उद्गम कहाँ से होता है? इस आहू नदी का उद्गम होता है मध्य प्रदेश के सुसनेर क्षेत्र से, और Rajasthan में यह झालावाड़ के नंदपुर गांव से प्रवेश करती है। अगर हम बात करें काली सिंध की, तो काली सिंध नदी जो है ये झालावाड़ में बिंदा गांव से प्रवेश करती है। तो काली सिंध नदी का प्रवेश भी झालावाड़ जिले से होता है और आहू नदी का प्रवेश भी Rajasthan में झालावाड़ जिले से ही होता है। काली सिंध नदी का जो प्रवाह क्षेत्र है वो तीन जिलों में है, एक तो झालावाड़, बारां और कोटा। जबकि अगर आहू नदी की बात की जाए स्टूडेंट, तो आहू नदी का प्रवाह क्षेत्र केवल एक ही जिले में है और वो है झालावाड़। कौन सा है स्टूडेंट? झालावाड़। तो यह नदी जो है झालावाड़ के नंदपुर गांव से प्रवेश करती है। मुकुंदरा हिल्स अभ्यारण्य जो है वो इसी नदी के किनारे स्थित है, अपन ऐसे भी कह सकते हैं स्टूडेंट। और यह नदी जो है मुकुंदरा हिल्स अभ्यारण्य से गुजरती है और झालावाड़ के गागरोन में यह नदी जो है काली सिंध नदी में मिल जाती है। अब स्टूडेंट सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि <clears throat> गागरोन दुर्ग जो है, गागरोन दुर्ग काली सिंध और आहू नदी के संगम पर स्थित है, संगम पर स्थित है। तो ये अपन को ध्यान रखना है स्टूडेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया कि आहू और काली सिंध नदी के संगम पर कौन सा दुर्ग स्थित है? गागरोन दुर्ग स्थित है। गागरोन दुर्ग बिना नींव का दुर्ग है स्टूडेंट, और यह किस दुर्ग की श्रेणी में आता है? जल दुर्ग की श्रेणी में आता है। तो ये अपन को ध्यान रखना है कि गागरोन दुर्ग Rajasthan का बिना नींव का दुर्ग है, यानी कि इस दुर्ग में नींव नहीं डाली हुई है स्टूडेंट, और ये चट्टानों पर खड़ा हुआ दुर्ग है और यह जल दुर्ग की श्रेणी में आता है। संत मीठे शाह की दरगाह, ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है स्टूडेंट, संत मीठे शाह की दरगाह व संत पीपा की छतरी, संत पीपा की छतरी इसी दुर्ग में स्थित है। और आहू और काली सिंध नदी के संगम को अपन क्या कहते हैं? सामेला कहते हैं स्टूडेंट। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आहू और काली सिंध नदी के संगम को क्या कहा जाता है? सामेला कहा जाता है। और इन दोनों नदियों के संगम पर, यानी कि यह दोनों नदियों का जो संगम है स्टूडेंट, यहाँ पर क्या है? गागरोन दुर्ग स्थित है। और गागरोन दुर्ग के अंदर संत मीठे शाह की दरगाह वह संत पीपा की छतरी है और यह बिना नींव का दुर्ग है और जल दुर्ग की श्रेणी में आता है। एक इससे पहले स्टूडेंट अपन ने भैंसरोडगढ़ दुर्ग पढ़ा। भैंसरोडगढ़ दुर्ग भी जो है स्टूडेंट, यह भी जल दुर्ग की श्रेणी में ही आता है। तो ये भी आपको याद रखना है कि भैंसरोडगढ़ दुर्ग जो है यह भी जल दुर्ग की श्रेणी में आता है, गागरोन दुर्ग भी जल दुर्ग की श्रेणी में आता है और यह चंबल व बामनी नदी के संगम पर स्थित है। चंबल व बामनी नदी के संगम पर स्थित है। और आहू और काली सिंध नदी के संगम पर कौन सा दुर्ग स्थित है स्टूडेंट? यह है गागरोन दुर्ग। ठीक है, तो दोनों दुर्ग जो हैं ये किस श्रेणी में आते हैं? जल दुर्ग की श्रेणी में आते हैं। ठीक है, तो आपको आहू और काली सिंध नदी के बारे में समझ में आया होगा स्टूडेंट। अब हम बात करते हैं कि परवन नदी के बारे में।
परवन नदी स्टूडेंट्स, अपन परवन नदी की यदि बात करें तो परवन नदी का जो उद्गम है, परवन नदी का जो उद्गम है, परवन नदी का उद्गम मध्य प्रदेश में मालवा के पठार से होता है। मध्य प्रदेश में मालवा के पठार से होता है। तो पहली बात तो अपन को ये ध्यान रखनी है कि परवन नदी का जो उद्गम है, तो स्टूडेंट अपन को ध्यान रखना है कि परवन नदी का उद्गम मध्य प्रदेश में मालवा के पठार से होता है। वहाँ इस नदी का उद्गम अजनार व घोड़ा पछाड़ नदियों की संयुक्त धारा के रूप में होता है। Rajasthan में यह नदी, Rajasthan में यह नदी झालावाड़ की मनोहर थाना तहसील, मनोहर थाना तहसील के खरीबोर नामक स्थान से प्रवेश करती है। खरीबोर नामक स्थान से प्रवेश करती है। तो स्टूडेंट Rajasthan में इसका जो प्रवेश है वो झालावाड़ जिले से ही होता है। और अपन ने ये भी देख लिया कि काली सन काली सिंध और आहू नदी का जो प्रवेश है वह भी झालावाड़ जिले से ही होता है। जो काली सिंध नदी है उसका जो प्रवेश है झालावाड़ जिले के बिंदा गांव से होता है। आहू नदी का प्रवेश झालावाड़ झालावाड़ के नंदपुर गांव से होता है। और परवन नदी का जो प्रवेश है वो झालावाड़ में मनोहर थाना तहसील के खरीबोर नामक स्थान से होता है। झालावाड़ में झालावाड़ में काली खो व परवन नदी के संगम पर संगम पर मनोहर थाना दुर्ग, मनोहर थाना दुर्ग अवस्थित है। तो स्टूडेंट ये बात भी अपन को ध्यान रखनी है कि मनोहर थाना दुर्ग जो है वो जो है काली खो और परवन नदी के संगम पर झालावाड़ जिले में क्या है, स्थित है। भैंसरोडगढ़ दुर्ग जो है चंबल और बामनी नदी के संगम पर है। गागरोन दुर्ग जो है वो काली सिंध और आहू नदी के संगम पर है। और मनोहर थाना दुर्ग जो है यह झालावाड़ जिले के अंदर काली खो व परवन नदी के संगम पर क्या है, अवस्थित है। झालावाड़ से यह नदी, झालावाड़ से यह नदी बारां जिले में प्रवेश कर, बारां जिले में प्रवेश कर शेरगढ़ अभ्यारण्य से गुजरती है। शेरगढ़ अभ्यारण्य से गुजरती है। तो स्टूडेंट अपन को ध्यान रखना है कि यह नदी कौन से अभ्यारण्य से गुजरती है, शेरगढ़ अभ्यारण्य से गुजरती है। और शेरगढ़ अभ्यारण्य जो है सांपों की शरण स्थली के नाम से क्या है, विख्यात है स्टूडेंट। तो आपको ध्यान रखना है कि जो परवन नदी है वो बारां जिले के शेरगढ़ अभ्यारण्य से गुजरती है और आहू नदी जो है ये मुकुंदरा हिल्स से गुजरती है। तो स्टूडेंट अपन साथ साथ में रिवाइज भी करते जा रहे हैं, तो इस चीज़ को भी आप ध्यान रखिएगा कि शेरगढ़ अभ्यारण्य से गुजरती है। इसी नदी के किनारे, इसी नदी के किनारे बारां जिले में, इसी नदी के किनारे बारां जिले में शेरगढ़ दुर्ग, शेरगढ़ दुर्ग अवस्थित है। तो स्टूडेंट इस नदी पर कितने दुर्ग हो गए, दो दुर्ग हो गए। एक तो काली खो और परवन नदी के संगम पर मनोहर थाना दुर्ग है, लेकिन वो झालावाड़ जिले में है। और शेरगढ़ में, शेरगढ़ दुर्ग जो है वो, वो भी इसी नदी के किनारे स्थित है, लेकिन बारां जिले में है। उसके बाद बारां जिले से यह नदी, बारां जिले से यह नदी कोटा में प्रवेश कर, कोटा में प्रवेश कर कोटा के रामगढ़ क्षेत्र में, कोटा के रामगढ़ क्षेत्र में काली सिंध नदी में, काली सिंध नदी में विलीन हो जाती है, विलीन हो जाती है। तो स्टूडेंट देखा जाए तो इस नदी का जो प्रवाह क्षेत्र है वो Rajasthan के तीन जिलों में हो गया। कौन कौन से जिले हो गए भाई? एक तो हो गया झालावाड़, झालावाड़ के बाद यह प्रवेश करती है बारां में, और बारां के बाद यह प्रवेश करती है कोटा में। तो स्टूडेंट हमको परवन नदी के बारे में ध्यान रखना है कि परवन नदी का जो उद्गम है ये मध्य प्रदेश के मालवा के पठार से होता है और अजनार व घोड़ा पछाड़ नदियों की संयुक्त धारा के रूप में होता है। तो आपको याद रखना है मालवा के पठार से। और Rajasthan में यह नदी कहाँ से प्रवेश करती है? Rajasthan में जो परवन नदी है ये झालावाड़ जिले की मनोहर थाना तहसील के खरीबोर नामक स्थान से क्या करती है, प्रवेश करती है। उसके बाद झालावाड़ में काली खो व परवन नदी के संगम पर कौन सा दुर्ग स्थित है? मनोहर थाना दुर्ग जो है अवस्थित है, ये अपन को याद रखना है। तो स्टूडेंट्स ये सारे क्वेश्चन जो हैं ये आपको याद रखने हैं। झालावाड़ से यह नदी बारां जिले में प्रवेश कर शेरगढ़ अभ्यारण्य से गुजरती है और आहू नदी जो है ये मुकुंदरा हिल्स से गुजरती है। और शेरगढ़ अभ्यारण्य किस नाम से प्रसिद्ध है? सांपों की शरण स्थली के नाम से क्या है, प्रसिद्ध है। और इसी नदी के किनारे बारां जिले में कौन सा दुर्ग? शेरगढ़ दुर्ग जो है वो अवस्थित है। तो इस नदी के ऊपर कितने दुर्ग हो गए? दो दुर्ग हो गए, एक मनोहर थाना दुर्ग हो गया और एक कौन सा दुर्ग हो गया स्टूडेंट? शेरगढ़ दुर्ग हो गया। और उसके बाद यह नदी कहाँ प्रवेश करती है? कोटा में प्रवेश करती है और कोटा के रामगढ़ क्षेत्र में यह काली सिंध नदी में मिल जाती है। तो स्टूडेंट ये परवन नदी अपनी कंप्लीट हो गई। अब परवन नदी के बाद हम बात करते हैं पार्वती नदी की। अब बात करते हैं पार्वती नदी। पार्वती नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के देवास जिले के देवास जिले के सीहोर क्षेत्र से होता है।
सीहोर क्षेत्र से होता है। तो स्टूडेंट अपन को ध्यान रखना है कि जो काली सिंध नदी है इसका उद्गम भी मध्य प्रदेश के देवास जिले से होता है, बागली गांव से होता है। और पार्वती नदी का जो उद्गम है वह भी मध्य प्रदेश के देवास जिले के सीहोर क्षेत्र से होता है। अब हम बात करते हैं स्टूडेंट कि <clears throat> झाला Rajasthan में यह नदी, Rajasthan में यह नदी, Rajasthan में यह नदी बारां जिले के करियाहट नामक स्थान से, करियाहट नामक स्थान से प्रवेश करती है। करियाहट नामक स्थान से प्रवेश करती है। तो अपन को ध्यान रखना है कि आहू, काली सिंध और परवन जो है स्टूडेंट वो झालावाड़ जिले से प्रवेश करती है, लेकिन जो पार्वती नदी है यह बारां जिले के करियाहट नामक स्थान से Rajasthan में प्रवेश करती है। बारां जिले का, बारां जिले का किशनगंज शहर, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा हुआ है स्टूडेंट, बारां जिले का किशनगंज शहर इसी नदी के, इसी नदी के किनारे स्थित है, इसी नदी के किनारे स्थित है। तो ये क्वेश्चन आपको याद रखना है स्टूडेंट कि बारां जिले का किशनगंज शहर इसी नदी के किनारे स्थित है। यह नदी कोटा व बारां के मध्य सीमा का निर्माण करती है तथा सवाई माधोपुर के, सवाई माधोपुर के पालिया नामक स्थान पर, सवाई माधोपुर के पालिया नामक स्थान पर चंबल में विलीन हो जाती है, चंबल में विलीन हो जाती है। तो स्टूडेंट अपन को याद रखना है कि जो पार्वती नदी है इसका जो उद्गम है वह कहाँ से होता है? मध्य प्रदेश के देवास जिले के सीहोर क्षेत्र से होता है और यह नदी बारां जिले के करियाहट नामक स्थान से Rajasthan में क्या करती है? प्रवेश करती है। और बारां जिले का किशनगंज शहर जो है वो इसी नदी के किनारे स्थित है। यह कोटा व बारां के मध्य सीमा का निर्माण करती है तथा सवाई माधोपुर के पालिया नामक स्थान पर चंबल में विलीन हो जाती है। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यह Rajasthan व मध्य प्रदेश के मध्य, यह Rajasthan व मध्य प्रदेश के मध्य दो बार सीमा बनाती है, दो बार सीमा बनाती है। तो ऐसी कौन सी नदी है जो Rajasthan में मध्य प्रदेश के मध्य दो बार सीमा बनाती है? तो स्टूडेंट अपन को ध्यान रखना है कि वो है पार्वती नदी। तो स्टूडेंट यहाँ तक हमने Rajasthan के अंदर चंबल की मुख्य सहायक नदियों का अध्ययन कर लिया। तो स्टूडेंट एक बार अपन फटाफट से इनको रिवाइज करेंगे ताकि ये हमें क्या है याद हो जाए, और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इनसे रिलेटेड है उनको भी अपन दोहरा लेते हैं। तो सबसे पहली बात अपन बात करते हैं स्टूडेंट बामनी, मेज, मांगली और घोड़ा पछाड़। ये चंबल की वो सहायक नदी हैं स्टूडेंट जिनका उद्गम Rajasthan से होता है। सबसे पहली बात तो अपन को ये बात याद रखनी है। उसके बाद जो बामनी नदी है वो किस नदी में विलीन होती है? चंबल में। मेज भी किसमें मिलती है? चंबल में। मांगली किसमें मिलती है स्टूडेंट? मेज नदी में। और घोड़ा पछाड़ किसमें मिलती है? मांगली नदी में। तो यह हमको ध्यान रखना है कि भाई बामनी नदी चंबल में विलीन होती है, मेज नदी चंबल में विलीन होती है, मांगली नदी जो है स्टूडेंट मेज नदी में विलीन होती है और घोड़ा पछाड़ नदी जो है मांगली नदी में विलीन होती है। यानी कि ये मांगली और घोड़ा पछाड़ नदियां जो हैं ये डायरेक्ट चंबल में नहीं मिलती, मांगली मिलती है मेज में और मेज मिलती है चंबल में, घोड़ा पछाड़ मिलती है मांगली में, मांगली मिलती है मेज में और मेज मिलती है चंबल में।
ठीक है स्टूडेंट, अब अपन बात करते हैं कि बामनी नदी के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो ये है कि चंबल और बामनी नदी के संगम पर कौन सा दुर्ग अवस्थित है। तो भैंसरोडगढ़ दुर्ग जो है चंबल और बामनी नदी के संगम पर है। और अपन को याद रखना है कि इस नदी के चंबल में मिलने से चूलिया जलप्रपात का निर्माण होता है, जो कि Rajasthan का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। इसकी जो ऊंचाई है स्टूडेंट वो 18 मीटर या अपन कह सकते हैं चौपन फीट है। मांगली नदी के ऊपर बूंदी जिले के अंदर भीमलत जलप्रपात स्थित है। तो ये क्वेश्चन अपन को याद रखना है। उसके बाद अपन बात करते हैं आहू, काली सिंध, इसको इस तरीके से लिखेंगे स्टूडेंट अपन, काली सिंध, आहू, परवन और पार्वती। ये चंबल की वो सहायक नदियां हैं स्टूडेंट जिनका उद्गम मध्य प्रदेश से होता है। कहाँ से होता है? मध्य प्रदेश से होता है। जो आहू नदी है वो किस में मिलती है स्टूडेंट? काली सिंध में। परवन नदी भी किस में मिलती है? काली सिंध में। और पार्वती नदी किस में मिलती है? चंबल में। और काली सिंध नदी भी किस में मिलती है स्टूडेंट? चंबल में मिलती है। अब काली सिंध का जो क्वेश्चन अपन को ध्यान रखना है स्टूडेंट वो रखना है नानेरा गांव। काली सिंध नदी जो है कोटा के नाने, नानेरा में चंबल में क्या हो जाती है? विलीन हो जाती है। और नानेरा जो है वो प्राचीन काल में कपिल मुनि की क्या थी? तपस्या स्थली थी, इसलिए अपन को ये चीज याद रखनी है। <clears throat> आहू नदी, काली सिंध और आहू के नदी नदी के संगम पर कौन सा दुर्ग अवस्थित है स्टूडेंट? यह अपन को ध्यान रखना है गागरोन दुर्ग। कौन सा दुर्ग अवस्थित है? गागरोन दुर्ग अवस्थित है। और आहू नदी जो है ये मुकुंदरा हिल्स अभ्यारण्य से गुजरती है। और गागरोन दुर्ग जो है ये बिना नींव का दुर्ग है। और संत मीठे शाह की दरगाह व संत पीपा की छतरी जो है वो गागरोन दुर्ग में है। तो ये क्वेश्चन क्या है, अधिकतर हमसे पूछ लिए जाते हैं। उसके बाद अपन बात करते हैं परवन नदी की। परवन नदी जो है स्टूडेंट कालीखोह और परवन नदी के संगम पर कौन सा मनोहर थाना दुर्ग अवस्थित है। और जो परवन नदी है ये शेरगढ़ अभ्यारण्य से गुजरती है। शेरगढ़ अभ्यारण्य जो है वो सांपों की शरण स्थली के नाम से विख्यात है। और इसी नदी के किनारे पर बारां जिले में शेरगढ़ दुर्ग जो है अवस्थित है। उसके बाद अपन बात करते हैं पार्वती नदी की। ये Rajasthan में मध्य प्रदेश के मध्य दो बार सीमा बनाती है। तो स्टूडेंट यहाँ तक ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं आपको याद रखने हैं और मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thank you very much.